तो दोस्तों स्वागत है आप लोगों का Civil Joint में। हमारी जो art and culture की सीरीज चल रही थी उसी को कंटिन्यू करेंगे। लास्ट लेक्चर में हमने इंडियन पपेट्री कंप्लीट कर लिया था। इस लेक्चर में आप नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, वो है Indian Handicraft. इस लेक्चर में इंट्रोडक्शन और glassware handicraft, जो भी कांच से बने हैंडीक्राफ्ट हो जो भी इंडिया में है उसके बारे में जानेंगे। इसकी पीडीएफ हमारी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। और हमारा Telegram Channel आप ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है। स्टार्ट करते हैं गाइज Indian Handicraft. क्या होता है हैंडीक्राफ्ट? हैंडीक्राफ्ट जो भी क्राफ्ट जो हैंड से बनाया जाता है उसको हैंडीक्राफ्ट का कहा जाता है। इंडिया के अंदर जो हैंडीक्राफ्ट है वो सिर्फ एक लाइवलीहुड का जरिया नहीं है, जीवन यापन का जरिया नहीं है, ये एक आर्ट है जो कि प्रिजर्व करते हैं लोग बाग और अपनी आने वाली जनरेशन को हस्तांतरित करते हैं और ट्रांसफ़र करते हैं। ठीक है, तो मतलब एक आर्ट है जो कि प्रिजर्व करते हैं लोग बाग, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन को ट्रांसफ़र करते हैं और लाइवलीहुड का जरिया है। अच्छा, स्पेशल इंपॉर्टेंस है हैंडीक्राफ्ट का किसके अंदर? ट्राइबल और जो रूरल कम्युनिटीज़ है उनके अंदर, क्योंकि जो ट्राइबल और रूरल कम्युनिटीज़ होती है उनकी लाइवलीहुड जो होती है इसी पे डिपेंड करती है, ठीक है, हैंडीक्राफ्ट पर। तो आगे चलते हैं, glassware के बारे में जा-, जानते हैं। जो glassware handicraft है इंडिया के, फर्स्ट रेफरेंस जो है glassware का मिला था महाभारत के अंदर, जो हमारी इंडियन एपिक महाभारत है उसके अंदर। पर कोई मटेरियल प्रूफ नहीं है महाभारत के अंदर, कहाँ हमने पढ़ी है महाभारत, उसके अंदर ग्लास का यूज़ किया गया है चीज़ों का, पर उसका कोई मटेरियल एविडेंस नहीं है। फर्स्ट मटेरियल एविडेंस मिला था हमें painted grey ware culture of Ganga valley, उसके अंदर ब्यूटीफुल ग्लास के बीट्स, बीट्स क्या होते हैं, मानक होते हैं, मोती होते हैं जिसके बीच में छेद होता है जिससे पूरा हार बनाया जाता है। ठीक है, इसके अंदर पहला मटेरियल एविडेंस मिला था। अब Painted Grey Ware culture होता क्या है, ये Iron Age culture है, इंडियन जो सिविलाइजेशन हुआ था तो आयरन सिविलाइजेशन भी कहा जाता है इसको, इंडियन की Iron Age भी कहा जाता है। आयरन का बहुत ज़्यादा यूज़ किया गया है इसके, इस कल्चर के अंदर, जो कि वेस्टर्न गंगेटिक प्लेन, जो मोटा मोटा देखा जाए तो वेस्टर्न यूपी और गंग-, घग्गर हरक्का वैली, जो नॉर्थन राजस्थान और पंजाब और पाकिस्तान का जो पार्ट है, यहाँ ये पनपा था Painted Grey Ware culture, जिसका टाइम पीरियड है 1200 से 600 बीसी, और अगर नया कंसेंसस से देखेंगे 1300 से 300 बीसी, इंपॉर्टेंट नहीं है पीरियड। ठीक है, अच्छा, मोटा मोटा याद होना चाहिए कौन आया कब और किसके बाद आया। अच्छा, ये जो आया था black and red ware culture के बाद आया था, पहले बी आर वी कल्चर आया था, फिर आया था पी जी डब्ल्यू कल्चर। पर अगर देखा जाए तो ये कल्चर जो स्टार्ट होते थे वेस्ट से चालू होते थे और ईस्ट की तरफ जाते थे। तो जो जब ये अपना culture painted grey ware culture west में था, तो ईस्ट में कौन सा कल्चर चल रहा था, black and red ware culture. ठीक है, ईस्टर्न गंगेटिक प्लेन और सेंट्रल इंडिया में, ठीक है। तो पहले क्या था, जैसे कि black and red ware culture western Gangetic plain में था, पर ट्रांसफ़र होकर ईस्टर्न गंगेटिक प्लेन में चल गया और वेस्टर्न गंगेटिक प्लेन में दूसरा कल्चर आ गया, वो आया Painted Grey Ware culture, ठीक है। तो जब ईस्टर्न गंगेटिक प्लेन में B R B black and red ware culture चल रहा था, तो वेस्टर्न गंगेटिक प्लेन में कौन सा चल रहा था, Painted Grey Ware culture. ये थोड़ा सा याद रख लेना, इतना जितना याद रह जाए आप लोगों को। अच्छा, मेन पॉइंट क्या है, painted grey ware culture और गंगा वैली, उसमें फर्स्ट मटेरियल एविडेंस मिले। इसके जो कल्चर है इसके बारे में हमारे प्रीवियस लेक्चर देख सकते हैं, art and culture के, आर्ट जिसमें आर्किटेक्चर और स्कल्पचर के बारे में बताया गया है इस एज के, ठीक है। इस अच्छा, वैदिक टेक्स्ट है Satapatha Brahmana, उसमें ग्लास टर्म का यूज़ किया गया है, उसको कहा गया है कांच और काचा, ठीक है। अब Satapatha Brahmana क्या है, ये कमेंट्री है किस पे, Yajurveda पे, शुक्ल Yajurveda. Yajurveda टू पार्ट्स के अंदर होते हैं, जैसा कि आप लोग जानते होंगे, शुक्ल Yajurveda और कृष्ण शुक्ल वेद। तो शुक्ल Yajurveda है, उसके ऊपर कमेंट्री है, कमेंट करके एक टेक्स्ट बनाया गया है पूरा का पूरा। अच्छा, Yajurveda क्या है, एक वेद है जिसमें वर्शिप कैसा है, उसकी वर्शिप कैसे की जाए, उसके सारे रिचुअल्स डिस्क्राइब किए गए हैं। एक संस्कृत टेक्स्ट है और Satapatha Brahmana भी एक संस्कृत टेक्स्ट है जो कमेंट करके बनाया गया है, किसके ऊपर, Yajurveda के ऊपर। तो ये सबसे सिस्टमेटिक और कंप्लीट ब्राह्मण्स है वेदा के ऊपर जो एक पूरी की पूरी टिप्पणी की गई है। अच्छा, इसके अंदर भी वैदिक सेक्रीफिशियल रिचुअल, सिंबलिज्म और मैथोलॉजी के बारे में बताया गया है, मोटा मोटा सेक्रीफिशियल रिचुअल के बारे में बताया गया है, ठीक है। अब आगे वापस आ जाता है अपने टॉपिक पे। आर्कियोलॉजिकल एविडेंस जो पहले ग्लास इंडस्ट्रीज़ के मिले हैं, जो मिले हैं ब्रह्मपुरी और कोल्हापुर जो महाराष्ट्र के अंदर है। पीरियड इसका टू बी सी से टू ए डी तक है। और किस तरह के जो, जो ग्लास मिले हैं वो है lenticular beads मिले। lenticular beads कैसे होते हैं ये देखिए, इस तरह से होते हैं lenticular बीड्स, जो एक तरफ जो से तो फ्लैट होते हैं और एक तरफ से कर्व होते हैं, गोल होते हैं, ठीक है। इस तरीके से होता है फ्लैट और ऊपर से कर्व। ये देखिए ये ऐसे होता है, आपने देखे होंगे काफ़ी जो नेकलेस वगैरह है इससे बनते हैं। अच्छा, स्पेक्टिकल्स का रेफरेंस मिला है, एक संस्कृत टेक्स्ट है Vyasayogacharita चरिता, ठीक है, Vyasayogacharita, उसके अंदर एक स्पेक्टिकल्स मतलब आई साइट के जो स्पेक्स होते हैं उसका रेफरेंस मिला है। तो स्पेक्स के लिए ग्लास भी बनाए जाते थे, ठीक है। साउथर्न पार्ट ऑफ इंडिया में जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिले हैं ग्लास के, वो मिले हैं Maski में, याद रखिएगा Maski में आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिले हैं। Maski एक चारकोलिथिक साइट थी डेक्कन इंडिया की। अदर साइट्स है, एक साइट है Ahar राजस्थान में, इधर मिले हैं ग्लास के प्रूफ। Hastinapur और Ahichchatra है उत्तर प्रदेश की, Eran और Ujjain है मध्य प्रदेश की, इधर भी आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिले हैं ग्लास के।
नेक्स्ट देखिए glassware in medieval times. Medieval time में क्या थे, जो मुगल्स थे उन्होंने काफ़ी पैट्रोनाइज दिया, प्रोत्साहन दिया glassware के आर्ट को, और इसका काफ़ी यूज़ किया गया, काफ़ी मोन्यूमेंट्स के अंदर यूज़ किया गया, आइटम्स काफ़ी ग्लास के बनाए गए। तो शीश महल एक मोन्यूमेंट है, ठीक है, या आगरा फोर्ट में भी है और लाहौर के अंदर, और बहुत सारे जो उनके महल थे उसमें शीश महल बनाया जाता था। उसके बाद जो राजपूत रूलर थे उनके साथ जो कल्चर मिक्सअप हुआ था मुग़ल, और जो इन्फ्लुएंस आया था, मुग़ल इन्फ्लुएंस आया था राजपूताना कल्चर पे, उसमें ही फिर शीश महल का यूज़ किया गया और शीश महल बनाए गए, ठीक है। अदर जो ग्लास आइटम इस टाइम पे थे, ग्लास हुक्कास, हुक्कास जो ग्लास के बने हुए, परफ्यूम बॉक्स, इतरदानी कांच की, इनग्रेव्ड ग्ला-, ग्लासेस जो कांच थे, ठीक है, मतलब ग्लास वगैरह जो थे सब कांच के, और इनग्रेविंग पूरी कांच के ऊपर ही इनग्रेविंग की जाती थी, ठीक है। तो ये सब मिडिवल एज के टाइम की थी। नेक्स्ट देखिए, मॉडर्न ग्लास इंडस्ट्रीज़ कहाँ का हुई और कहाँ का फेमस है अभी। हैदराबाद के अंदर जो वहाँ की चूड़ियाँ है उसको कहा जाता है Churikajodas, ठीक है। ये ग्लास और लाख से मिलके बनती है, काफ़ी फेमस चूड़ियाँ है। ये देखिए आप इसकी इमेज। तो Churikajodas कहाँ है, तो याद रखिएगा हैदराबाद में। अच्छा, चैंडलर और जिसको झूमर कहा जाता है हिंदी में, और ग्लास बेंगल मतलब कांच की चूड़ियाँ, ये फिरोजाबाद की फेमस है। ये देख सकते हैं झूमर और कांच की चूड़ियाँ फिरोजाबाद की। नेक्स्ट देखिए सहारनपुर में क्या फेमस है, सहारनपुर ग्लास टॉयज जिसको कहा जाता है Panchkora, ये होते हैं कांच के खिलौने, इस तरीके से होते हैं। ये कहाँ के फेमस है, सहारनपुर के, ये भी उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। पटना बिहार के, बिहार के क्या फेमस है, एक कांच के बीड्स, ठीक है, मानक होते हैं जिनको Tikuli कहा जाता है, इंपॉर्टेंट है याद रखिएगा Tikuli. ये Tikuli देखिए इस तरीके से होता है, ये जो बीड्स है, ठीक है, ये पेंडेंट है, ये ऑलमोस्ट खो गए थे, पर कुछ जो ट्राइब्स है, सांथल ट्राइब है बिहार की, वो अभी भी इसके बीड जो होते हैं मोती पहनती है, इसी के नेकलेस बने हुए पहनती है। तो Tikuli याद रखिएगा, सांथल और Tikuli रिलेटेड है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या इंपॉर्टेंट पॉइंट इससे बन सकता है प्रीलिम्स के अंदर, ठीक है। तो इस लेक्चर में इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम हैंडीक्राफ्ट कवर करेंगे जो कि क्लॉथ्स के ऊपर है, जो हैंडीक्राफ्ट है इंडिया में, उसको कवर, कवर करेंगे। Share with other to expand knowledge, save time, save world life and protect environment.